दोस्तों नमस्कार, मैं आशीष आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel Ashish Ki Bagiya से। दोस्तों आपकी स्क्रीन पे ये दिखाई पड़ रहे हैं जो हरे हरे पत्ते, ये कोई आम पत्ते नहीं हैं, बल्कि दोस्तों ये पत्ते हैं हल्दी के। जी हाँ, हल्दी, सही सुना आपने। आप हल्दी को अपने टेरेस गार्डन में या फिर अपने रूफ गार्डन में या फिर आपके पास अगर ज़मीन है, क्यारियाँ हैं, तो उसमें बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। तो दोस्तों हल्दी के पौधे ऐसे पौधे होते हैं जिनको ना के बराबर केयर की आवश्यकता होती है। आपको सिर्फ इन्हें एक बार लगाना है, उसके बाद इन्हें कोई केयर की आवश्यकता नहीं होती है। और एक बार लगाने के बाद दोस्तों करीबन दो साल के अंतराल पे आपकी जो हल्दी है वो काफ़ी सारी बन जाती है, बढ़ जाती है। तो इसे पड़ना बोलते हैं, हल्दी पड़ जाती है काफ़ी सारी। तो ये देखिए, ये कुछ हल्दी है जो हमने खोदी है दो साल के बाद, तो इसमें से कुछ हमने छांट ली है और बाकी ये देखिए इस तरह के अंकुरित हो गई है और ये बिल्कुल लगाने के लिए तैयार है। लेट हो गया है इसलिए ज़्यादा बड़े बड़े अंकुर हो गए हैं। तो आप मार्केट से जहाँ से आप सब्जियाँ मिलती हैं वहाँ से आपको कच्ची हल्दी मिल जाएगी। और ये बिल्कुल अदरक की जैसे गांठी हैं और इनमें छोटे छोटे अंकुर होते हैं, तो आप इनके छोटे छोटे टुकड़े करके अलग अलग जगह लगा सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से ये ग्रो होने वाला पौधा है। कई सारे मेरे दोस्त जानना चाह रहे थे कि आखिर हल्दी को कब लगाना चाहिए। तो दोस्तों हल्दी को मार्च, पंद्रह मार्च के बाद से लेके मई जून तक आप आराम से लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और ये समय इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसी समय हल्दी की जो है वो खुदाई होती है, यानी पुरानी हल्दी निकाली जाती है। तो वो जब हल्दी निकलती है तभी नई हल्दी लगाने का समय आ जाता है। तो ये देखिए हम तैयारी कर रहे हैं, इसको आगे की लिए प्रोसेस कर रहे हैं कि इसको कैसे साफ़ करके और आगे के लिए इसको कैसे पीसना है, पिसवाना है और सुखाना पड़ता है। तो इसका प्रोसेस यही होता है कि सबसे पहले जो भी हमारी हल्दी की गांठें होती हैं उनकी साफ़ सफाई करते हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इसको, आप इसको ग्रो करेंगे तो ये देखिए मैंने ज़मीन में लगा रखा है, तो ऐसे करके इसमें अंकुरण दिखेगा और पत्ती ऐसे ही निकलना शुरू हो जाती हैं। धीरे धीरे प्लांट की ग्रोथ आपको दिखाई पड़ेगी। तो अगर आप टेरेस गार्डन में या फिर रूफ गार्डन में या फिर अपने पॉट्स में लगाना चाहते हैं तो आप करीबन सिक्सटी परसेंट उसमें गार्डन सॉइल ले लीजिए, थर्टी परसेंट उसमें कंपोस्ट की खाद ले लीजिए, गोबर की खाद बेस्ट है, और दस परसेंट करीब उसमें आप जो है सैंड या फिर बालू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा धूप की भी आवश्यकता नहीं है और कहीं भी रख दीजिए, बहुत ही आसानी से बढ़ते रहते हैं पौधे और बड़े देखने में अच्छे लगते हैं पत्ते, बिल्कुल हरे हरे। और ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारे यहाँ क्यारियों में लगी हुई है और जहाँ पे कोई फसल ना हो वहाँ पे आप इसे आराम से लगा सकते हैं। और इसे हमारे यहाँ बंदर आते हैं तो बंदर भी इसे डिस्टर्ब नहीं करते हैं और ये बहुत ही आसानी से हो जाती है। और जब भी आपको इसको ज़रूरत लगे कि इसमें इसकी मिट्टी सूख रही है, आप इसे पानी दे दीजिए।
और मार्च अप्रैल मार्च, फरवरी, मार्च में ये देखिए, ये दिखा रहा हूँ मैं, ये काली हल्दी है। तो काली हल्दी की पहचान होती है, काली हल्दी की पहचान होती है दोस्तों कि बीच में इसमें जो लाइन आती है वो ब्लैक आती है, काली आती है। और काली हल्दी का प्रयोग बहुत सारी औषधियों में किया जाता है, यहाँ तक कि इसका तंत्र मंत्र में भी प्रयोग किया जाता है। बाकी सारी हल्दी जो है नॉर्मल हल्दी है और उनमें फूल भी आते हैं, बड़े ही खूबसूरत होते हैं। तो बाकी इसमें किसी प्रकार का कोई रोग इत्यादि नहीं लगता है और ना ही आपको इन्हें बार बार खाद देने की आवश्यकता होती है। तो ये देखिए, इस तरह की जब हल्दी रेडी हो जाती है तो उसको निकाल लेते हैं और उसकी साफ़ सफाई कर देते हैं। जो भी उसमें रेसे, रेसा है इत्यादि है उनको हटा देते हैं और उसको बॉईल कर लेते हैं। बॉईल करने के बाद फिर उन्हें सुखाते हैं और सुखाने के बाद फिर उन्हें ग्राइंडर से या फिर किसी चक्की की सहायता से उन्हें पीस लेते हैं। तो इस तरह ये प्रोसेस होता है हमारी हल्दी तैयार करने का। तो ये देखिए, हमारी हल्दी हमने छांट कर रेडी कर रखी है। और तो कैसी लगी आपकी जानकारी बताइएगा ज़रूर। दोस्तों, आप भी अपने गार्डन में हल्दी लगा सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Happy gardening.